पशुपालक भाइयों, नमस्कार। मैं दीनदयाल RAMAWAT आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूँ। साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है, हमारे चैनल के हर वीडियो में हम पशुओं की कोई ना कोई जानकारी, किसी ना किसी बीमारी, उनके लक्षण, उपचार, कारण और पूरी की पूरी जानकारी लेके आते हैं। तो उसी प्रकार से आज हम पशुओं से संबंधित एक रोचक जानकारी आप लोगों तक पहुंचाने वाले हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल वाला बटन है उसे दबाना ना भूलें।
साथियों, हमारे सभी पशुपालक भाइयों की अक्सर ये शिकायत रहती है कि हमारे गाय, भैंस, बकरी के जूं चींचड़ियाँ लगी हुई है और उनके लिए कोई देसी समाधान हमें बताया जाए। उसी प्रकार से कई हमारे पशुपालकों ने कमेंट भी किए थे हमें कि जूं चींचड़ी का कोई देसी इलाज या यूँ कह दें कि संपूर्ण इलाज हमें बताओ। तो मैं आज इस वीडियो में जूं चींचड़ी, कलनी, tics, गोइडे, इन सभी का समाधान लेके प्रस्तुत हुआ हूँ कि क्या ऐसी दवाई की जाए, क्या ऐसी दवाइयाँ मार्केट में है जिनके इस्तेमाल से हम हमारी जूं चींचड़ियों को जो गाय भैंस के लगी हुई है उनको हम बिल्कुल हटा सके। साथियों, पशु को जब जूं चींचड़ी लग जाती है तो वो परेशान सा रहने लग जाता है। ये अक्सर सॉफ्ट जगहों में, जैसे अडर वगैरह है, पीछे से वेजाइनल पार्ट है, उनमें ये ज्यादा लगती है। तो पशु को बहुत ज्यादा परेशानी रहती है, पशु स्ट्रेस में रहता है, यानी तनाव में रहता है। और जब पशु तनाव में रहता है तो हमारे दूध में भी कमी हो जाती है, पशु में चिड़चिड़ापन आ जाता है। इस वजह से हमें समय पे इन tics का, माइट्स का, यानी कि जो हमारे जूं चींचड़ियां हैं, इनका समय पे इलाज होना बहुत ज्यादा जरूरी है। ये जो एक्टोपैरासाइट हमारे पशु को लगते हैं, ये एक्टोपैरासाइट कई प्रकार की बीमारियाँ भी फैला देते हैं। जैसे बबेसियोसिस नाम की बीमारी होती है, इसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो बबेसियोसिस जैसी कई बीमारियाँ जो है इन जूं चींचड़ियों से फैलती है। तो साथियों, जूं चींचड़ियां जो ही हमारे पशु को लगे, मैं जो ये फॉर्मूले आपको बता रहा हूं वो इस्तेमाल करें और तुरंत जूं चींचड़ियों को समाप्त कर दें। साथियों, जूं चींचड़ी का जो पहला मैं तरीका आपको बताने जा रहा हूं, वो तरीका हमारा gharelutarika है जो हम घर पे ही तैयार कर सकते हैं। और घरेलू तरीके को इस्तेमाल करने से पहले हमें एक काम जरूर करना पड़ेगा, वो यह है साथियों कि पशु को नीम के पत्तों का उबाला हुआ जो पानी है उससे जरूर स्नान करवाएँ। नीम बहुत ही फायदेमंद है, उससे आप अगर स्नान करवाएँगे तो काफी हद तक समस्या तो वैसे ही सॉल्व हो जाएगी। यानी नीम का पानी जो है वो पशु के लिए एंटीसेप्टिक का काम करता है और पशु की स्किन को एकदम तैयार रखेगा और जूं चींचड़ियां हटाने में भी मदद करेगा। साथियों, नीम के पानी से अच्छी तरह से पशु को नहलाने के बाद हमें जो फॉर्मूला इस्तेमाल करना है उसमें 250 एम एल यानी पाव भर हमें सरसों का तेल लेना है और उसके अंदर 20-30 ग्राम के आसपास आप उसमें हल्दी मिला दें। हल्दी पाउडर जो है या फिर गंठिया जो होता है उसको कूट करके पाउडर बना करके वो मिला दें। इसके अलावा दो टिकिया कपूर की, जो हमारे आरती कपूर घर में आता है, वो दो टिकिया भी अच्छी तरह से पीस करके उसके अंदर मिला दें। और इन तीनों का जो पेस्ट बन रहा है उस पेस्ट को आप पशु के लगा दें। जहां पे ज्यादा जूं चीचड़ियां हैं वहां पे अच्छी तरह से लगा दें और जहां पे कम है वहां पे भी आप आराम से लगा सकते हैं, ताकि क्या है कि जूं चीचड़ियों के जो अंडे होते हैं, जो लार्वा होते हैं, वो चमड़ी के अंदर पैदा होते हैं। और जब चमड़ी के अंदर या बिल्कुल छोटे छोटे हमें नग्न आंखों से दिखाई नहीं देते, तो जो लार्वा वगैरह है वो भी सारी सब जगह से समाप्त हो जाएंगे। साथियों, जूं चीचड़ियां जब शरीर पे फैलती है और जब नई पैदा करती है, यानी प्रजनन होता है उनमें, तो नए पैदा होते समय कई अंडे लार्वा जो है वो नीचे गिरते हैं जमीन में, या फिर छोटी छोटी जो चीचड़ियां जो जन्म लेती है वो जमीन में भी गिर जाती है, या फिर पशु के शरीर पे जो लगी हुई है वो भी कई बार जमीन में चली जाती है। तो जमीन पे जाने के बाद बाड़े में इधर उधर फैलती है और दूसरे पशुओं को भी वो लग जाती है। अगर वो हमें लगी हुई दिख रही है अच्छी बात है, अगर नहीं भी दिखती है तो कई बार उनके अंडे जो है वो उनके चिपके हुए रहते हैं या छोटी छोटी होती है जो हमें नग्न आंखों से दिखाई नहीं देते, वो उन दूसरे पशुओं को भी चिपक सकते हैं। तो साथियों, इसका मतलब यह है कि हमें ऐसा प्रबंधन करना होगा, ऐसा काम करना होगा कि जो चेचड़ी हमारे एक पशु की समाप्त हो तो दूसरा जो पास में पशु है उसकी भी समाप्त हो और उसके साथ साथ हमारे पूरे बाड़े की भी समाप्त हो। तो साथियों, बाड़े के लिए भी हमें विशेष तौर से ध्यान देना होगा। साथियों, साफ सफाई ऐसी चीज है जो करने से ये जो जो चीचड़ियां टिक्स माइट्स है वो हमारे पशुओं को लगेगी भी नहीं। और साफ सफाई के लिए मैंने पिछले कई वीडियो में भी आपको बताया है, आज भी बता रहा हूं कि नीम का पानी बहुत ही अच्छा रहता है। इसके अलावा आप लाल दवा इस्तेमाल करें। लाल दवा सभी घरों में जो पशुपालक भाई है उनको रखना चाहिए। लाल दवा का घोल बना के भी आप बाड़े में डाल दें। इसके अलावा आप फिनाइल जो हम घरों में पोछा लगाने के काम में लेते हैं, वो फिनाइल का जो पानी है, जैसे एक बाल्टी हमने पानी लिया, उसमें 100 एम एल के आसपास फिनाइल डाल दिया और उस फिनाइल से हमारे बाड़े में सब जगह छिड़क दिया, तो उससे भी ये जो जूं चीचड़ियां हैं वो समाप्त हो जाएगी। साथियों, मैंने ये जो फॉर्मूला आपको बताया है वो आप जो छोटे जानवर है उनमें भी आप उपयोग कर सकते हैं, बस उसकी मात्रा थोड़ी कम लेनी है। बाकी एक बाड़े के लिए जब आप ये पेस्ट तैयार करते हैं तो मैं आपको ये सलाह जरूर दूंगा कि आप सभी जितने भी पशु आपके घर में हैं, चाहे उनके जूं चीचड़ी लगी हुई है या नहीं लगी हुई है, आप उनको नीम के पानी से जरूर स्नान करवाएं। बाड़े में आप नीम का पानी या फिनाइल का पानी जरूर डालें और जो छोटे जानवर है उनके भी आप ये पेस्ट लगा सकते हैं। लेकिन स्नान कराने के लिए भी साथियों ध्यान रखें, मौसम का विशेष ख्याल रखें। सर्दी का मौसम है तो आप धूप निकलने के बाद स्नान करवाएं, हल्के गर्म पानी से स्नान करवाएं जो बोरवेल का पानी है। और अगर गर्मी का मौसम है तो गर्मी के मौसम में आप सुबह जल्दी स्नान करवाएं, शाम के वक्त स्नान नहीं करवाएं, नहीं तो किसी दूसरी समस्या होने का भी अंदेशा रहेगा। साथियों, इस वीडियो के माध्यम से जिन पशुपालक भाइयों ने हमें जूं चीचड़ियों के देसी इलाज के बारे में पूछा था, मुझे उम्मीद है उनको उनका जवाब मिल गया। इसके अलावा भी साथियों, आपके पशु को किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप हमें नीचे जो डिस्क्रिप्शन में नंबर दिए हुए हैं उन पे आप हमें व्हाट्सएप करें। हमें उम्मीद है कि हम आपके पशु की हर समस्या का देसी समाधान आप तक पहुंचाएंगे, ताकि आप घर बैठे ही उसका इलाज कर सकें। कई बीमारियां ऐसी होती है जिनका देसी इलाज नहीं होता, उनका अंग्रेजी इलाज होता है। तो हम कोशिश करेंगे कि जो भी समाधान हम अपनी तरफ से यहां बैठे आपके पशु के लिए कर सकें वो हम जरूर करेंगे। तो साथियों, कैसा लगा आपको हमारी ये वीडियो, हमें जरूर बताइएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा और अगर आपको अच्छा लगा है तो आप लाइक जरूर कर दें, क्योंकि आपके लाइक से, आपके शेयर से हमारे ये चैनल आगे बढ़ने वाला है। और अभी तक आप लोगों ने वास्तव में बहुत अच्छा सपोर्ट हमें किया है कि इतने कम समय में हमारा चैनल सभी तक पहुंच रहा है, सभी पशुपालक भाइयों को हमारे चैनल के माध्यम से फायदा मिल रहा है। तो इसी प्रकार से सहयोग बनाए रखें। धन्यवाद।